मिस्मिल्ल रह्मान रहीम, अस्सलाम अलेकॉम आज डिस्कस करेंगे एक साइज 1.1 का क्वेस्टिन 2 क्वेस्टिन 2 का पार्ट 1 सामने है यहां गिवन x²-x-20 is equal to 0 और हमें solve करना है फेक्टराइजेशन मेथड से फेक्टराइजेशन मेथड इस पे हम apply करेंगे तो इसका मेथड यह है कि हमने यहां देख रहे हैं कि 3 drums given है फिर्स ट्रम x² है और लास ट्रम 20 गिवन है तो फिर्स ट्रम और लास ट्रम को हम as it is लिख देंगे तो simplify करते हैं फिर्स ट्रम यहां पर है आपके सामने x² तो आप लिख देंगे x² और लास ट्रम है यहां पर minus 20 इसको भी लिख दिया is equal to 0 यहां mid में given है minus x अब आपने यहां 2 parts में इसको divide करना है तो अगर हम 1 को 20 से multiply करेंगे तो result आई का 20 और 20 calcium solve किया 2 10s are 20, 2 5s are 10 and 5 1s are 5 तो हमें यहां पर factors मिल गए 2 multiply by 2, multiply by 5 अब इन में से हमने pick करना है 2 numbers अगर हम यहां पर लिखते हैं ऐसे numbers लिखना है कि plus minus करें तो बन जाए minus x और multiply करें तो obviously यहां बनता है 20 तो हम यहां पर 2 numbers देंगे हमने लिखा minus 5 x and plus 4 x then आपने अगर 5 में से 4 को subject लिया तो result आएगा minus x क्योंकि 5 हमने 5 के साथ minus का sign इस लिखा क्योंकि हमें result में चाहिए minus x minus x चाहिए इसलिए हमने 5 के साथ minus लिखा और 4 के साथ plus कि हम subject करेंगे तो बनेगा minus x अब starting 2 में से हमने common लिया तो x common लिया तो bracket में आगया x minus 5 यहां से हमने 4 x और minus 20 में से हमने common लेना है तो हम यहां पर ले लेते हैं plus 4 तो bracket में आजेगा x minus 5 क्योंकि 4 5s are 20 अब हम देखने हैं कि first drum है this is first drum और this is second drum इन दोनों drums में x minus 5 common नजर आ रहा है तो हम लिख देंगे x minus 5 और फिर हम लिख देंगे x plus 4 is equal to 0 अब आपने यहां पर x minus 5 equal to 0 लिखा और इसी तरह x plus 4 equal to 0 लिखा then x की value आ गई यहां पर 5 और यहां x की value आ जाएगी minus 4 then हमारा यहां पर solution set आ गया है solution set में answer आएगा 5 and minus 4 this is the first part of the question 2 हमने factorization method apply किया है और इसका solution आ गया है 5 minus 4 now we have another question part 2 part 2 आपके सामने 3 y square is equal to y और bracket में है y minus 5 इस question में भी पहले इसको हम equation को solve करेंगे तो हमने लिखा 3 y square is equal to y को y से multiply किया y square and then minus 5 y bracket open कर दिया तो result आ गया अब हमने लिखा 3 y square equal to से पहले shift किया तो minus y square plus 5 y is equal to 0 now यहाँ पर हमने सामने y square और y square है तो हम इसे simplify करेंगे 2 y square plus 5 y is equal to 0 then अब यहाँ पर हमेरे पास answer आ गया है तो हम यहाँ देख रहे है y common है y हमने common लिया तो bracket में आ जेका 2 y plus 5 is equal to 0 now अब यहाँ पर हमने इसके y is equal to 0 और यहाँ पर हम लिख देंगे 2 y plus 5 is equal to 0 so यहाँ पर हमें y की value चाहिए तो हमने लिखा 2 y is equal to minus 5 and y is equal to minus 5 divided by 2 so solution set हमारे सामने है हम यहाँ पर लिखेंगे solution set y है 0 और y है minus 5 upon 2 so these two are the solution set now part 3 है 4 minus 32 x is equal to 17 x square so this question में भी हम पहले 3 terms हैं तो equals to के बास 0 लिख देते हैं और सारी terms को एक साइड लिख लिख लेते हैं तो यहाँ given है सबसे पहले 17 x square फिर minus 32 x है तो हम लिख देंगे इसे plus 32 x और फिर यहाँ पर plus 4 है तो उसको हम लिख देंगे minus 4 is equal to 0 तो अब यह equation हमने equals 2 से पहले सारे numbers shift करके बना ली है तो अब यहाँ पर हमाँ पास 3 trams हैं तो same वही method है कि first trams और last trams को हम multiply करेंगे यानि 17 को जब हम 4 से multiply करेंगे तो result बनेगा यहाँ पे 68 68 calcium लिया 2 threes are 6 and 2 fours are 8 then 2 ones are 2 and 2 sevens are 14 then 17 ones are 17 so यहाँ पर हमाँ पास factors आगए 2 multiply by 2 multiply by 17 then हमने middle drum को break करना है 17 x square as it is minus 4 as it is 32 को break करेंगे two parts में इन numbers में से pick करेंगे और factor बनाने हैं so हम 17 को अगर 2 से multiply करते हैं तो बनता है 34 तो हम में लिखा 34 x and minus 2 x तो यहाँ हमने middle drum break कर ली है और हमने अब first two drums में से common लेना होता है और last की two drums में से 34 में से 2 minus किये तो यहाँ 32 बन रहा है plus के sign के साथ तो यहाँ पर हमने अब लिया 17 अगर हम common लेते हैं और x भी common लेते हैं तो bracket में आएगा x प्लस 17 तूजा 34 और यहाँ पर हमने लिया minus 2 common तो bracket में आएगा x minus plus minus और यहाँ लिख दिया 2 नाओ यहाँ पर आपके सामने आगया 17 x minus 2 और यहाँ आगया x plus 2 is equal to 0 तो 17 x minus 2 भी 0 एक्वेट किया और x plus 2 भी 0 के एक्वेट किया नाओ यहाँ पर अगर हम x find out कर रहे हैं तो हमें लिखा 17 x is equal to 2 और x is equal to minus 2 then x is equal to 2 upon 17 तो यहाँ पर हमारे पास solution set आगया है 2 upon 17 and minus 2 this is the answer हमने find out कर लिया है solution set नाओ फूर्थ पार्ट है x square minus 11 x is equal to 152 इस question में भी आपने वही काम करना है x square फिर आपने लिखा minus 11 x फिर लिखा minus 152 is equal to 0 अब आपके सामने यहाँ पर 3 drums है middle drum break करनी है x square को 152 से multiply किया 152 का LCM solve करना है अब आपने किया 2 7s are 14 and 2 1s are 2 2 2s are 4, 2 6s are 12 आगया था फिर 2 1, 2 3s are 6 and 2 8s are 16 then again 2 से 2 1s are 2, 2 9s are 18 and then 19, 1s are 19 now यह factors मिल गए हमें 2 multiply by 2, multiply by 2, multiply by 19 so इन numbers में से हमने pick करना है और यहाँ put करना है 11 x को break करना है लिखा x square as it is minus 152 as it is लिख दिया और हमने middle drum में 11 x को break करना है तो break करने के लिए हमने इनी numbers को pick करना है जो अभी हमने factors लिए हमने लिखा minus 19 x and plus 8 x 19 में से 8 minus की result आया 11 minus के साथ तरह हमने 19 के साथ minus का sign रखा है so यहाँ पर हमने simplify करके first step में middle drum को break कर लिया है अब starting 2 में से common लिया x common तो bracket माया x minus 19 और 8 x minus 152 में से हमने common लेना है तो हम यहाँ पर ले लेते हैं plus 8 x minus 19 answer क्योंकि 8 multiply by 19 बनता है 152 अब आ गया x minus 19 और फिर लिखा x plus 8 is equal to 0 now यहाँ पर x minus 19 equal to 0 और x plus 8 equal to 0 now यहाँ पर x की value आ जाएगी 19 और इसी तरह x की value आ जाएगी minus 8 now यहाँ पर solution set आ गया हमारे सामने 19 and minus 8 so यह हमने part 4 solve कर लिया है और solution set आ चुका है now अब हम discuss करेंगे part 5 part 5 में आपको यहां fraction में values given है और variable x given है आपको तो आपको वही step यानि first step simplify करने के लिए LCM लेना है x और x plus 1 है इसको combine करके लिख देंगे now इसके बाद हमने ही करना है कि हमने product x x plus 1 को first fraction में value denominator x उसे divide किया तो x plus 1 बच जाना है और x plus 1 को numerator x plus 1 से multiply करना है तो यहां bracket में लिखा x plus 1 and x plus 1 then plus का sign और उसके बाद यहां x plus 1 से x plus 1 को जब हमने divide किया तो result बचा x और x को numerator x से multiply किया तो bracket में आ गया x and x is equal to 25 divided by 12 first step हमारा हो गया है अब हम देख रहे हैं कि हमने इसे यहां पर multiply करना है दो brackets हैं तो हमने simplify किया x लिखा और x plus 1 bracket में फिर plus 1 लिखा और x plus 1 bracket में x x multiply किया x square divided by x and x plus 1 is equal to 25 divided by 12 अब हम आपने यह काम किया कि x को x से multiply किया तो आ गया x square x को 1 से किया तो x फिर 1 को x से किया x और फिर 1 को 1 से किया तो result आया 1 plus x square and divided by x bracket में x plus 1 है simplify कर लेते हैं x को x से multiply किया x square x को 1 से किया तो plus x is equal to 25 divided by 12 अब हमने किया x square और x square तो हो गया 2x square x और x plus किया तो हो गया 2x and plus 1 divided by x square plus x is equal to 25 divided by 12 cross multiply कर लेंगे यानी 12 को हमने cross में ले जाना है और 25 के साथ x square plus x को cross में ले जाना है so finally ये बन गिया है सामने हमारे लिखा हुआ है 12 और पर bracket में values given है इसको simplify करें 12 को 2 से multiply किया 24 x square 12 को 2 से multiply करें 24 x and 12 once a 12 is equal to 25 को x square से किया 25 x square and 25 को x से 25 x now ये हमेरे सामने equation है हम देख रहे हैं कि same same variable है x square x square equal to से पहले भी और बाद में भी so हम इनको एक side shift कर लेते हैं 25 greater है तो 25 की side shift करेंगे 24 महां गया minus 24 x square हो गया पर 25 x plus 24 हो गया minus 24 x and plus 12 है तो हो गया minus 12 equals to के बाद 0 now 25 में से 24 को सब्टेक्ट हिया तो यहां result आएका x square 25 में से 24 सब्टेक्ट हिया तो यहां आएका result plus x and minus 12 equal to 0 अब equation simple हो चुकी है यहां पर हमारे सामने अब हमने 12 का factor 2 6 is 12, 2 3 is a 6 and 3 1 is a 3 तो यहां factors आगए 2 multiply by 2, multiply by 3 अब आपने इन तीन numbers में से middle term लेनी है तो आपने first term last term को as it is लिख दिया middle term थी plus x तो आपने लिखा plus 4 x minus 3 x क्योंके plus minus minus और 4 में से 3 को minus करेंगे तो result आएका x starting 2 में से x common लिया तो x plus 4 आगया फिर minus 3 common लिया तो यहां आगया x plus 4 is equal to 0 नाओ यहां पर minus plus minus है अब x plus 4 and x minus 3 यह दोनों हमारे सामने आ चुके हैं तो अब हमने find out करने solution set x plus 4 equal to 0 and x minus 3 equal to 0 तो x की value आजाएगी minus 4 और यहां x की value आजाएगी 3 so solution set is minus 4 and 3 finally अब हम last part है part 6 इसको solve करते हैं यहां पर fraction में ही value given है first step में आप as it is 2 divided by x minus 9 लिख देंगे और यहां पर आप इसका fraction में value है तो else ही हम लिखेंगे x minus 3 and x minus 4 अपन में लिख दिया x minus 3 x minus 3 cancel remaining x minus 4 इसको पर लिख दिया x minus 4 अब यहां x minus 4 x minus 4 cancel remaining x minus 3 तो आपने 1 से multiply गिया तो x minus 3 आपने इसको bracket में लिख दिया now x minus 4 minus x and minus minus plus 3 लिख दिया आपने divided by x minus 3 and x minus 4 now यहां पर लिखा 2 divided by x minus 9 अब आपने इसको simplify करना है और simplify करते हुए solve करना है तो आपने लिखा 2 divided by x minus 9 is equal to x से x cancel plus minus और minus 4 plus 3 आजाएगा minus 1 इस equation को solve किया result है minus 1 इसको simplify करते हैं तो हम x लिखेंगे और यानि दोनों bracket solve करने x minus 4 bracket में फिर minus 3 लिखा और फिर x minus 4 bracket में now हमने few steps solve किये हैं तो equation ऐसे form हो गई है अब हमने लिखा 2x square minus 14x plus 24 minus x को shift किया हो गया plus x और फिर आपने plus 9 को shift किया minus 9 equal to 0 now इसके बाद आपने यहां पर इसको simplify करने है और यहां 2x square as it is लिखा 14x में से x को minus किया minus plus minus तो यहां आजाएगा minus 13x और फिर आपने plus 24 and minus sign simplify किया तो यहां पर plus minus minus और रिजल आएगा plus 15 is equal to 0 now we have again three drums here first drum last drum से multiply 15 2s are 30 और 30 का हमने LCM देने 2 1s are 2 and 2 5s are 10 3 5s are 15 and 5 1s are 5 so we have factors 2 3 and 5 अब आपने 2x square as it is लिखा plus 15 as it is लिखा और आपने यहां in 3 drums में से मेट की 2 drums बनानी है तो आपने यहां पर अगर लिखा minus 10x and minus 3x तो minus minus plus होता है तो 10 plus 3 13 बन जाएगा starting 2 से common लिया तो 2x common है तो bracket में आया x minus 5 और इसी तरह से यहां 3 common है तो bracket में आया x minus 5 equal to zero now यहां पर आपके सामने है 2x x minus 5 and 2x minus 3 is equal to zero यह दोनों हमारे सामने है result अब x minus 5 भी zero के equal है और 2x minus 3 भी zero के equal है now x की value आगई plus 5 और यहां पर आगई 2x equal to 3 तो यहां आगई x की value 3 upon 2 so solution set हमारे सामने आचुका है 5 upon 3 upon 2 हमने question 6 exercise 1.1 का question number 2 का part 6 solve कर लिया है now you can take help from this video thank you for watching and मिलते हैं अब next video में question 1 के part 3 के साथ so जब तक आप अपना खयाल रखेगा और दुआओं में याद रखेगा Allah हाफिज आप street रा में याद法 disp़ह फज पर ख़ई